सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल PHARMACIAN में। तो आप जैसा कि जानते ही हैं, हम लोग आपको प्रोवाइड कर रहे हैं मेडिसिनल केमिस्ट्री टू के वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सिंथेसिस जो आपके एग्जाम में आते ही आते हैं और इस बार भी चांस है कि आ ही जाए। तो क्या होता है, हम लोग दो वीडियो में छह सिंथेसिस आपको बता चुके हैं। अब इस वीडियो में हम लोग SAR of Sulfonyl Urea और टॉलब्यूटामाइड का सार आपको बताएंगे। ये हर बार पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है एक तरीके से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Sulfonyl Urea की बात करेंगे तो इसमें एक रिंग होता है, एक से आर अटैच होता है। सल्फोनाइल है, सिंपल सी बात है, एच डबल बॉन्ड ओ तो आएगा ही आएगा, और यूरिया स्ट्रक्चर होएगा होगा, ठीक है। एन एच ओ ये हमारा यूरिया हो गया, और एक आर और रहेगा। तो ये जो यूरिया का स्ट्रक्चर होता है ये हमारा एसेंशियल रहता है एक्टिविटी के लिए, और ये सल्फोनाइल भी एसेंशियल होता है एक्टिविटी के लिए। बेंजीन तो लगाना ही लगाना है। हम लोग बात करेंगे इस आर की। तो ये जो आर है हमारा, ये हमारा किसी भी ग्रुप, जैसे हमारा C H three, O C H three, C L, B R, C F three, इन सबसे लगता है, तो हमारी जो एंटी हाइपरग्लाइसेमिक एक्टिविटी है उसको बढ़ाता है। और जो आर वन है ये हमारा लिपोफिलिक होता है, इसमें हम लोग थ्री टू सिक्स कार्बन की चैन लगा सकते हैं, तो ऑप्टिमल एक एक्टिविटी देता है हमें। अगर हम लोग इसमें कोई एराइल ग्रुप लगाते हैं तो क्या होता है, एराइल ग्रुप तो लगा देते हैं होशियारी मार के, पर उसकी एक्टिविटी क्या होती है, घट जाती है और उसकी टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है। इसलिए एराइल ग्रुप नहीं लगा सकते पीछे हम लोग, दिक्कत कर देगा। बाकी ये दोनों एसेंशियल रहता है, यही इसका सार है छोटा सा, पूछा जाता है हर बार, इसलिए पढ़ के लीजिएगा एक बार। इसका आपको जो पीडीएफ है हमारी वेबसाइट में मिल जाएगा, देख सकते हैं आप, ठीक है। देखिए जो आर है, अगर हम लोग सी एच थ्री लगाते हैं और आर वन पे सी फोर एच नाइन लगाते हैं तो टॉलब्यूटामाइड बनेगा, और आर पे सी एल और आर वन पे सी थ्री एच सेवन लगाते हैं तो क्लोरप्रोमाइड बनेगा, ठीक है। ये इसका सार था। हम लोग बात करेंगे टॉलब्यूटामाइड के सिंथेसिस की, जो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले देखिए इसका स्ट्रक्चर सेम वही है, एक बेंजीन यहाँ एक बेंजीन यहाँ, आर की जगह सी एच थ्री लगाया हम लोगों ने, बात की थी। सल्फोनाइल इंपॉर्टेंट है और ये यूरिया भी इंपॉर्टेंट था। अब सी फोर एच नाइन बात कर चुके हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। अब सिंथेसिस पे आते हैं इसके डायरेक्ट। क्या करेंगे हम लोग, ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है पूरा सेम वैसे ही उतार लेंगे एस ओ ओ तक। अब बात की एन एच टू की, क्या करेंगे, एन की जगह एन एच टू उतारेंगे हम लोग, इतना पूरा हमको सेम हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग, C four H nine N C double bond O O, C four H nine यहाँ पे था, लिख लिया, एक एन चाहिए था, लिख लिया। अब double bond C double bond O से रिएक्शन कराएंगे हम लोग, वन आइसो साइनोब्यूटेन से कराएंगे, ठीक है। तो क्या होगा, एग्जाम आ रहा है, दिमाग मत लगाइएगा क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, इतना पूरा सेम उतारिएगा एन एच टू तक का, ठीक है। और जो ऊपर इतना पार्ट है वो भी पूरा सेम उतार दीजिएगा, इतना पूरा और इतना पूरा हो गया। एक एच एक्स्ट्रा है इस एन एच टू में, क्या होगा, अब जो प्रोटॉन होगा वो न्यूक्लियस में ट्रांसफर हो जाएगा, तो जो हमारा स्ट्रक्चर है सेम बन जाएगा, ठीक है। ये था हमारा टॉलब्यूटामाइड का सार। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा वीडियो। ऐसे ही और भी सिंथेसिस के वीडियो आते रहेंगे और इंपॉर्टेंट वीडियो आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ रहें। Thank you.